हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे आपके यूट्यूब चैनल study exam में। तो हम आज 5 दिसंबर 2020 का current affairs पढ़ेंगे, जो एमपी के लिए विशेष महत्वपूर्ण रहेगा। और इसके लिए आपको डिस्क्रिप्शन में पीडीएफ मिल जाएगी और वो भी हैंड राइटिंग रहेगा और वन लाइनर क्वेश्चन रहेगा। करीबन पच्चीस पंद्रह क्वेश्चन रहेंगे इसमें। और MP police, MPPSC, MPSI के लिए बहुत आईएमपी क्वेश्चंस रहेंगे। डेली देखने के लिए हमारा यूट्यूब चैनल को प्लीज़ लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। चलो आगे देखते हैं। तो 5 सितंबर 2020 का current affairs देखेंगे, mp current affairs. एक सीजन में किसानों को सर्वाधिक बीमा राशि दिलाने वाला राज्य कौन सा है? मध्य प्रदेश है। जो मध्य प्रदेश राज्य है वहाँ एक साल में दो बार, एक साल में दो बार बीमा राशि दिलाया है इसने। दूसरा क्वेश्चन देखते हैं, मध्य प्रदेश बना एक सीजन में किसानों को सर्वाधिक बीमा राशि दिलाने वाला राज्य, यहाँ किसने कहा है? ये भूपेंद्र सिंह जी हैं। ये भूपेंद्र सिंह नगरीय एवं विकास मंत्री हैं। ये नगरीय एवं विकास मंत्री हैं। चलो आगे देखते हैं। तीसरा क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश माह में दूसरी बार किसानों को मिलने वाला फसल बीमा का लाभ चार महीने में आया है। अब चौथा देखते हैं, मध्य प्रदेश में प्राप्त गुणवत्ता विहीन चावल प्रदाय का मामला किस को जांच की सौंपी गई है? जो है ई ओ डब्ल्यू। ई ओ डब्ल्यू को एक संस्था है जिसको चावल का मामला की जांच करने के लिए दिया गया है। यहाँ बालाघाट में अधिकतर पाया जाता है ये चावल। चलो आगे देखते हैं। क्वेश्चन नंबर पाँचवा, मध्य प्रदेश से मिल, मिलर्स से प्राप्त गुणवत्ता विहीन चावल प्रदाय का मामला ई ओ डब्ल्यू को जांच का आदेश किसके द्वारा दिया गया था? ये अपने एमपी के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के द्वारा दिया गया था, क्योंकि ये चावल की गुणवत्ता बहुत ख़राब थी और यहाँ बालाघाट में पाया जा पाया जाता है और यहाँ अपनी ये सोसाइटी है, इसमें दिया जाता था गरीबों लोगों को। दे आप देखते हैं छठवां क्वेश्चन, मध्य प्रदेश में कब से खुलने संग्रहालय एवं स्मारक कब से खुलेंगे? ये चार दिसंबर से खुल चुके हैं। लॉकडाउन था तो ये स्मारक और संग्रहालय चार दिसंबर से खुल जाएंगे। अब आगे देखते हैं।
आगे देखते हैं, मध्य प्रदेश में महिलाओं से संबंधित कानूनी मुद्दों पर विशेष विधिक जागरूकता शिविर का आयोजन कब होगा? ये 11 सितंबर को होगा। 11 सितंबर को होगा। भोपाल में पॉक्सो एक्ट अनुसंधान एवं वितरण विषय पर लिखी गई पुस्तक का विमोचन किसने किया है? ये अपने नरोत्तम मिश्र जी है, ये इन्होंने किए हैं। चलो देखते हैं आगे और। अब नोवा क्वेश्चंस, मध्य प्रदेश के किस जिले में ऑटोमेटेड ड्राइ, ड्राइविंग टेस्ट सेंटर का निर्माण किया गया? कहाँ पर किया गया है? ये भोपाल में किया गया है। फिर दसवां देखते हैं, मध्य प्रदेश के किस शहर में करीब 35 एकड़ में एकीकृत ठोस अपशिष्ट प्रबंधन इकाई के तहत प्लांट बनकर तैयार हो गया है? यहाँ कहाँ पे है? ये सागर जिला में है, सागर जिला में है। अभी ग्यारह क्वेश्चन देखते हैं, मादक पदार्थों के मामले में निराकरण के लिए टास्क फोर्स का गठन किया जाएगा। ये इंदौर शहर में किया जाएगा। तो दोस्तों, हमारा यूट्यूब चैनल आपको पसंद आए तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा।